UTTAR PRADESH के निकाय चुनाव में भारी जीत के लिए भारतीय जनता पार्टी युद्ध स्तर पर बैठकें कर रही थी, जिसमें 12 दिसंबर से लेकर 18 दिसंबर तक बैठकें होनी थी और 16 दिसंबर को सभी आवेदनकर्ता से आवेदन लिए जाने थे। लेकिन जिस तरीके से हाईकोर्ट ने ओबीसी आरक्षण के मामले पर 20 दिसंबर तक स्टे लगाया, यानी जिसके बाद अधिसूचना जारी नहीं हो पाई, उसको लेकर भारतीय जनता पार्टी ने भी प्रत्याशियों की चयन की प्रक्रिया को रोक दिया है। हम इस समय भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्यालय में मौजूद हैं। मेरे पीछे की तस्वीर में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में सन्नाटा नजर आ रहा है। लगातार यहां पर जिस तरीके से कार्यकर्ताओं की भीड़ थी, आवेदनकर्ता की भीड़ थी, लेकिन अब जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने अपनी सभी स्क्रीनिंग कमेटी की बैठकों को भी स्थगित कर दिया और ऐसा माना जा रहा है कि कोर्ट के रोक लगाने के बाद इस फैसला को लिया गया है। और बताया गया था कि आज के दिन सभी आवेदनकर्ता को BJP के कार्यालय में आवेदन देने थे, लेकिन अब जिस तरीके से कोर्ट का स्टे जारी है, 20 दिसंबर के बाद ये तस्वीर तय होगी कि निकाय चुनाव के लिए कोई तिथि आती है या फिर अगली तिथि को बढ़ाया जाना है। भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक को बात करी जाए और उसी के साथ साथ प्रदेश कार्यालय में भी जो बैठक चल रही थी, जिसमें खुद भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी के साथ साथ प्रदेश संगठन महामंत्री धर्मपाल सिंह भी मौजूद रहते थे, लेकिन इन दिनों सभी पर पूरी तरीके से विराम लगा और भारतीय जनता पार्टी एक अलग तरीके की रणनीति बना रही है। आने वाले समय में ये देखना होगा कि निकाय चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी कितना लोगों के बीच में जा पाती है। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट अम्बरीश के साथ संदीप खेर, भारत समाचार।